हेलो एवरीवन, नमस्ते, मैं Shweta, welcome back to my channel connect with Shukla. I hope you are doing very well. आज जन्माष्टमी है, so happy Janmashtami to all of you. Kanha ji सबके घर में खूब सारी खुशियाँ लेकर आए। तो आज सब लोग अपने कान्हा जी को सजा रहे होंगे, कोई मंदिर के कान्हा जी को सजा रहे होंगे तो कोई अपने छोटे-छोटे से प्यारे से कान्हा जी को सजा रहे होंगे। तो मैं भी हमेशा तराशा को कान्हा जी बनाती हूँ और उसको बहुत ही अच्छा लगता है। जब बच्चे छोटे होते हैं ना तो उनको बहुत एक्साइटमेंट रहती है कि हमारी मम्मा हमें कान्हा जी बनाए, राधा जी बनाए। और जैसे जैसे बच्चे बड़े होते चले जाते हैं उनकी एक्साइटमेंट कम होती चली जाती है, और या फिर मैं ये, ये कह सकती हूँ कि फिर उनको शर्म लगने लग जाती है, फिर वो उतना, अ, नहीं उनको रहता कि हमें कुछ बनना है। तो बच्चे जब छोटे होते हैं तब उनको बहुत रहती है। तो मैं भी तराशा की इस एक्साइटमेंट को बरकरार रखते हुए इस बार उसको राधा जी बना रही हूँ। मैंने जब पहले कान्हा जी बनाया था तो आप सबके साथ शेयर भी किया था, आपको बहुत अच्छा लगा था, आपने बहुत प्यार दिया था। इस बार मैं तराशा को राधा जी बना रही हूँ क्योंकि मैंने आज तक उसको राधा जी नहीं बनाया, हमेशा कान्हा जी ही बनाया है। तो आगे वीडियो में आपको देखने के लिए मिलेगा कि मैं तराशा को कान्हा जी कैसे बना रही हूँ, सॉरी राधा जी कैसे बना रही हूँ। और बहुत ही कम मेकअप के साथ बनाऊंगी और एकदम ऐसी चीज़ें उसको कैरी करूंगी जो उसके लिए कंफर्टेबल हों। तो चलिए अब वीडियो को आगे देखिए और अपना प्यार दीजिए और बताइए कि आपको छोटी सी प्यारी सी राधा जी हमारी कैसी लगी। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले करते हैं ड्रेस चेंज। तो यहाँ पर हो गई है ड्रेस चेंज। अब इसके बाद हम मेकअप करना स्टार्ट करते हैं। तो मेकअप करने से पहले हम जितने भी हेयर आगे आ रहे थे उनको एक हेयर बैंड से सिक्योर कर लिया। अब इसके बाद में कुमकुम लगाना स्टार्ट करूंगी और कुमकुम राधा रानी की फेवरेट थी तो भाई ये तो मस्ट है। और मैं रेड कलर की और वाइट कलर की कुमकुम यूज़ कर रही हूँ। आपको ये किसी भी लोकल शॉप पर बहुत ही आराम से मिल जाएगी और, उम, इससे कोई भी स्किन एलर्जी नहीं होती है। अगर आपको एक परसेंट डाउट है तो आप अब पहले बच्चे के हैंड पर लगा कर देख लें, उसके बाद फिर फेस पर लगाएं। तो मैंने पहले सोचा था कि जो बीच में मैंने ये फूल बनाया है, तिलक बनाया है, उसको मैं सारे में ही अप्लाई करूँगी पूरी आईब्रोज़ पर। बट तराशा का फेस बहुत ही छोटा है तो मुझे लगा कि अगर मैं ऐसे करूँगी तो फिर बहुत ज़्यादा भरा भरा सा लगेगा, इसलिए फिर वो मैंने स्किप कर दिया और जैसे अब मैं कर रही हूँ फिर वो मैंने वैसे ही किया। तो ये जो मैं बीच में बनाया था वो मैंने साइड में दोनों तरफ बना दिया, तो ये बहुत ही अच्छा लग रहा था।
और इसको पॉइंट पॉइंट को लगाने के लिए मैंने हेयर पिन का यूज़ किया है, उससे ये बहुत अच्छे से पॉइंट पॉइंट लग गए थे और बिल्कुल इक्वल लगे थे और राउंड शेप में भी थे। तो मैंने पहले देख लिया था कि कोई शार्प पिन तो नहीं है, अच्छे से चेक किया, उसके बाद फिर लगाना स्टार्ट किया। तो बच्चे के मामले में ये चीज़ें बहुत ही देखी जाती है, बहुत ध्यान दिया जाता है। तो यहाँ पर तराशा बहुत ही ज़्यादा हैप्पी थी, उसको लग रहा था कि वाओ मम्मा ये तो मेरा बहुत ही सुंदर लग रहा है, आपने तो बहुत प्यारा बनाया। और फेस एक्सप्रेशन से तो आप देख ही सकते हैं कि वो कितनी ज़्यादा खुश थी। अब यहाँ पर मैंने काजल लिया है, काजल लगाया है और ये हैंडमेड काजल ही है जो दिवाली पर बनाया जाता है। और आज तराशा के first time eye shadow use हो रहा है तो उसकी खुशी का ठिकाना ही नहीं है। और don't worry, ये किड्स आई शेडो है, इससे कुछ भी हार्म नहीं होगा। तो मैंने भी इसको अप्लाई किया और ये एकदम से रिमूव भी हो जाता है, इससे कुछ भी एलर्जी नहीं होती है। तो जब भी अगर आप मेकओवर करें तो किड्स मेकअप ही यूज़ करें, उससे बच्चों को कोई भी दिक्कत नहीं होती है। तो यहाँ पर मैंने आई शेडो लगा दिया है और उसके बाद बस ब्रश से तराशा को ऐसे ही कर दिया कि मैं आपके ये लगा रही हूँ, बाकी मैं कुछ लगा नहीं रही थी। और वैसे भी गर्ल्स को तो मेकअप का इतना शौक़ होता है, तराशा को भी ना अगर ब्रश ऐसे ही यूज़ कर दो आप तो उसको लगता है कि हाँ मैंने बहुत मेकअप कर लिया, और वो खुद भी ऐसे करती रहती है। अब यहाँ पर चिन पर भी मैंने ये बना दिया है, जिसको तराशा भी बोल रही थी, not bad मम्मा, और वाकई में ये अच्छा भी लग रहा था। अब तराशा के हेयर बनाते हैं और तराशा के बहुत ही हेयर ग्रोथ कम है, मैं काफ़ी ऑयलिंग भी करती हूँ, बट फिर मुझे लगता है कि धीरे धीरे खाने पीने से अपने आप ही ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं तराशा के हेयर को सिक्योर कर रही हूँ एक रबर बैंड से। पूरे सारे जितने भी हेयर थे सब लिए हैं मैंने और सबको एक जगह रबर बैंड यहाँ पर लगा दी है। मुझे बनाना है जूड़ा और इतने कम बालों में आप जूड़ा नहीं बना सकते, तो क्या कर सकते हैं, यस आप इस तरीके का कोई भी बन ले सकते हैं और उसको आप इस तरीके से देखिए यहाँ पर लगा दीजिए। बच्चों को बिल्कुल भी इरिटेशन नहीं होगी, बहुत तामझाम नहीं है, सिर्फ ये एक क्लैचर टाइप से है, उसको आपको फंसाना है और that's it. अब ये चोटी है, चोटी में भी एक रबर बैंड डली हुई है तो उसको भी इस तरीके से डालेंगे और चोटी भी हमारी रेडी है। तो बच्चों के साथ ऐसी ऐसी चीज़ें आप यूज़ करें जिससे वो इरिटेट ना हो, उनको कुछ भी चुभे ना, तो वो बहुत अच्छे से सब कुछ करा लेते हैं। अब देखिए ये गजरा लिया है, वो भी मेरा लास्टिक वाला ही है, तो मैंने उसको भी अच्छे से यहाँ पर लगा दिया है। तो ये एकदम हेयर हमारे हेयर स्टाइल बनकर रेडी हो गया है। अब जो नेकलेस है वो मैंने यहाँ पर पहना दिया है और ये थोड़ा सा हैवी है इसलिए मैं इसको अभी नहीं पहनाऊंगी, जब थोड़ा सा मैं और चीज़ें कर लूँगी उसके बाद इसको फिर मैं ऊपर करके अच्छे से पहना दूँगी। अभी यहाँ पर जो छोटे-छोटे हेयर थे उनको मैं ठीक कर रही थी क्योंकि मुझे टीका यहाँ पर लगाना था। तो हम राधा रानी का लुक क्रिएट कर रहे हैं, इसलिए मैं जितनी भी ज्वेलरी यूज़ करूँगी वो सब ही फ्लावर ज्वेलरी यूज़ करूँगी। और मैंने बहुत सारे यहाँ पर जुगाड़ भी किए हैं। तो तराशा को ईयर में पहनाने के लिए उसमें मैंने छोटा सा एक धागा बांधा है ताकि मैं ईयर पर उसको हैंग कर सकूँ। तो मैंने यहाँ पर उसको धागे की हेल्प से पूरे उसके ईयर पर लगा दिया है। और अभी देखिए तराशा कितनी प्रिटी लग रही है। तो ये बहुत ही प्यारे लग रहे थे और तराशा को कोई भी दिक्कत भी नहीं हो रही थी। अब इसके बाद हैंड में मुझे पहनाने थे, तो हैंड में पहनने के लिए ऐसे तो मेरे पास कोई फ्लावर ज्वेलरी नहीं थी, बट दो टीके थे मेरे पास। तो तराशा के छोटे-छोटे हाथ हैं तो वो टीका पूरा ही उसके हैंड में आ गया था। तो मैंने इस तरीके से उसके वो, उसमें हैंड में पहना दिए थे और वो बिल्कुल ब्रेसलेट के टाइप से लग रहा था। और मैं कुछ लेने के लिए गई थी, इतने आप तराशा की आप नौटंकी देख सकते हैं। और अब इसके बाद मैंने सोचा कि तराशा के गजरा लगा देते हैं, उससे लुक और ज़्यादा अच्छा आएगा। तो यहाँ पर मैं चोटी में ये गजरा लगा दूँगी और इसमें ये बहुत ही लाइट वेट था। और उसके बाद मैंने इसको बस ऐसे राउंड राउंड करते करते पूरा चोटी पर गजरा लगा दिया है और अब तराशा और भी प्रिटी लग रही है। तो जैसे जैसे मैं चीज़ें ऐड करती जा रही हूँ, तराशा और भी प्रिटी लगती जा रही थी और एकदम मुझे लग रहा था कि अब राधा रानी वाली फील आने लगी है।
अब नेक्स्ट हम तराशा के दुपट्टे को सेट करेंगे, तो उसके लिए मैंने छोटी-छोटी प्लेट्स पहले बना ली हैं और उसके बाद फिर मैंने इसको टक कर दिया है। तो देखिए यहाँ पर तराशा का जो दुपट्टा था वो काफ़ी बड़ा था, तो मुझे दो दुपट्टे की ज़रूरत नहीं पड़ी, यहाँ पर मेरा एक से ही काम चल गया। बट अगर आपके बच्चे का दुपट्टा छोटा है तो आप एक आगे लगाने के लिए यूज़ करें, एक जूड़े के लिए यूज़ करें और लाइट वेट ही लें वो भी, ताकि बच्चे को कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर मैंने भी बहुत ही लाइट वेट लिया है, बल्कि ये इसी के साथ आया था तो बहुत ही लाइट वेट है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं थी। अब इसके बाद मैंने ऊपर से ढककर देखा तो देखिए कितना लॉन्ग था, बहुत ही अच्छे से ये एक ही दुपट्टा पूरा सेट हो गया था। और तराशा बोल रही थी मम्मा मैं तो सच में राधा रानी लग रही हूँ। और जो नेकलेस था वो तराशा को स्टार्टिंग से ही बहुत हैवी लग रहा था, तो ये मैंने एक जुगाड़ किया, मैंने एक ये, मेरे पास फ्लावर था उसमें रिबन लगा के मैंने उसका नेकलेस बना दिया। तो देखो कभी-कभी जुगाड़ बड़े ही काम आते हैं। अब मैंने कमरबंद लगा दिया और उसके बाद लिपस्टिक लगा दी। तो ये जो लिपस्टिक है वो मेरी है और मुझे थोड़ा सा डाउट था कि तराशा को कोई दिक्कत ना हो, बट मैंने वो लास्ट में लगाई थी और वीडियो शूट करने के बाद एकदम से हटा दी थी, तो तराशा को कोई दिक्कत नहीं हुई। क्योंकि मैं कभी अप्लाई नहीं करती हूँ मेकअप, तो मैं खुद डर डर के चीज़ें करती हूँ।
इसीलिए मैं बोलती भी हूँ बार बार कि जब भी आप अपने बच्चों के साथ कोई भी मेकअप यूज़ करें तो पहले उसको एक बार चेक कर लें और फिर मेकअप यूज़ करें।
और यहाँ पर हमारी राधा रानी एकदम से रेडी हो गई हैं और मुझे तो बहुत ही प्यारी लग रही हैं। जब भी जन्माष्टमी आती है मैं हमेशा तराशा को कृष्ण जी बनाती हूँ, तो सोचा चलो इस बार राधा रानी बनाती हूँ। तो आप भी बताना कि आपको हमारी ये प्यारी सी छोटी सी राधा रानी कैसी लग रही हैं। कमेंट बॉक्स में तराशा के लिए अपना प्यार भर भर के देना। अब आप तराशा से उसका भजन सुनिए।
राधे कृष्ण राधे कृष्णा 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 राधे राधे, राधे श्याम राधे श्यामा श्याम श्यामा राधे राधे, श्याम श्यामा राधे राधे, राधे कृष्ण राधे कृष्णा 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 राधे राधे, राधे श्याम राधे श्यामा श्याम श्यामा राधे राधे, राधे कृष्ण राधे कृष्ण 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 राधे राधे, राधे श्याम राधे श्याम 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 राधे राधे, कृष्ण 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 राधे राधे राधे, राधे कृष्ण राधे कृष्ण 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 राधे राधे, राधे श्याम राधे श्यामा श्याम श्यामा राधे राधे, राधे कृष्ण राधे कृष्ण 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 राधे राधे, राधे श्याम राधे श्यामा श्याम श्यामा राधे राधे, श्याम श्यामा राधे राधे। नमस्ते, thank you, जय श्री राधे।
तो यहाँ पर भजन भी हो गया है, कैसा लगा ज़रूर बताना। अब बारी आती है डांस की, जो तराशा का फेवरेट पार्ट है, उसको डांस करना बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर तराशा कर रही है मैया यशोदा ये तेरा कन्हैया, ये वाले सॉन्ग पर डांस मैं ओरिजिनल ऑडियो तो नहीं डाल सकती हूँ, कॉपीराइट का क्लेम आ जाता है, बट आप देख ही सकते हैं कि तराशा कैसा डांस कर रही है। तो बस यही थी आज की वीडियो। कैसा लगा आपको राधा रानी का लुक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, अपना प्यार ज़रूर देना। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। मिलती हूँ आपसे एक और अच्छी सी प्यारी सी वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखना, खुश रहना। जय श्री राधे, हैप्पी जन्माष्टमी।